जुगाड़ू सास बहू का गर्मी में Bora Ghar,कूलर और फ्रिज।
आह, हे भगवान, उफ, इस गर्मी ने क्या सोच लिया है। माँ माँ मैं आ गया।
बहू देख, राघव आ गया है, मेरे बच्चे को पानी दे।
नहीं माँ, रहने दो। बाबा कहाँ हैं?
तेरे बाबा तैयार बोरियों को लेकर गए हैं, तुझे बाहर मिले नहीं क्या?
बाबा को आपने बाहर भेज दिया। आह माँ, मैं आप दोनों को क्या करूँ यार? आप तो सब कुछ जानती हो, फिर भी आपने बाबा को क्यों जाने दिया?
आप हमें मत डांटिए राघव जी, हमने तो बाबा को बहुत रोका था, लेकिन वो नहीं माने और खुद ही तैयार बोरियाँ लेकर उन्हें गोदाम पर देने चले गए।
माँ, उनकी तबीयत खराब है। वहाँ खैराती अस्पताल के डॉक्टर्स ने साफ़ साफ़ मना किया था, बाबा को ज़्यादा गर्मी में ना रखा जाए। और हमारा तो घर भी बस दो चार बोरियाँ ही हैं। सर पर छत होना या ना होना एक बराबर ही है। मैं बाबा को देखने जा रहा हूँ।
राघव अपने बाप को देखने निकल गया। दोपहरी में वो पसीने में तरबतर अपने बाप को ढूंढ रहा था कि तभी कुछ दूरी पर दिनेश उसे बेहोश पड़ा हुआ दिखाई दिया। बोरियाँ भी उसकी वहीं पड़ी हुई थी।
बाबा बाबा उठिए, बाबा बाबा आँखें खोलिए।
राघव अपने बाप को देखकर घबरा गया और जल्दी से उसे अस्पताल लेकर गया।
डॉक्टर, मेरे बाबा ठीक तो है ना? डॉक्टर साहब। जी हाँ, वो अब होश में है। लेकिन राघव, मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि अपने बाबा को ऐसी भरी दोपहरी में बाहर मत जाने दो। जी।
राघव अपने बाप को दवा दिलवाकर वहाँ से घर ले आया और घर में अपनी माँ और बीवी को उसने पूरा वाकया सुनाया।
अगर आज मैं वक्त पर ना पहुँचता तो क्या हो जाता? हाँ?
बाबा, आप ही तो हमारे सर पर इकलौता सहारा हो। आप ऐसे मत किया कीजिए जिससे कि आपको नुकसान हो।
बहू, ऐसे घर में बिस्तर पर पड़े रहना मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं इससे और भी ज़्यादा बीमार सा महसूस करता हूँ। और वैसे भी अब मुझे नहीं लगता कि मेरी ज़िंदगी कुछ खास लंबी बाकी है। तो तुम मुझ पर इतना ध्यान मत दो बेटा।
चुप रहिए, कैसी बातें कर रहे हैं आप? अभी तो आप सौ साल तक जिएँगे, अभी आपकी उम्र ही क्या है। सभी दिनेश की तबीयत की वजह से परेशान थे। वो बेहद गरीब परिवार था जो बोरियाँ बनाकर उन्हें गोदामों पर बेचता था और अपना गुजारा करता था। पूरे परिवार के पास रहने को एक कच्ची छत तक नहीं थी, बस फुटपाथ पर बोरियों का घर बनाकर उनका गुजारा चल रहा था। गर्मी में वो बोरियाँ आग की तरह गर्म हो जाती थी और घर में गर्मी किसी भट्टी से कम नहीं लगती थी, लेकिन ऐसे में भी वो गरीब परिवार बिना शिकायत के रह रहा था।
ऐसे ही सिलसिला जारी था और इतनी गर्मी में रहने की वजह से बूढ़े दिनेश की तबीयत बस बिगड़ने पर ही थी। राघव, देख तो सही, तेरे बाबा का बुखार तो बढ़ता ही जा रहा है।
माँ, मैं बुखार की दवा लेकर आया हूँ। आप बाबा को वो दे दीजिए। मैं बोरियाँ बेचने जा रहा हूँ, अगर मेरे आने तक भी बुखार कम ना हो तो मैं दोबारा दवा ले आऊँगा।
ठीक है। कमला ने अपने पति को दवा खिला दी और राघव काम पर चला गया। घर की बहू भी भट्टी जैसे घर में चूल्हा फूकने लगी, जिससे कि वहाँ का भपका और भी ज़्यादा बढ़ गया। दिनेश से ये झेल पाना भारी हो रहा था। उसने अपने जीने की उम्मीद भी छोड़ रखी थी और उसने अपने बोरी के तपते हुए घर में ही दम तोड़ दिया। कुछ देर बाद दिनेश के पास उसकी बहू आई। बाबा बाबा, आँखें खोलिए, देखिए मैं आपके लिए खिचड़ी लाई हूँ। बाबा बाबा ब, ब, बाबा बाबा आँखें तो खोलिए। माँ जी देखिए देखिए ना बाबा आँखें ही नहीं खोल रहे हैं। क्या बहू ठीक ठाक से आवाज़ लगा। दोनों सास बहू ने बहुत आवाज़ें लगाई, लेकिन दिनेश अब उठने वाला नहीं था। जब कमला को यह खबर लगी कि उसका पति जा चुका है तो वो बहुत रोई। साथ में दिशा और राघव का भी रो रो कर बुरा हाल था। जितना गरीब परिवार के बस में था, उन्होंने उस हिसाब से ही दिनेश का अंतिम संस्कार कर दिया। अब दिनेश की मौत हुए एक हफ़्ता गुजर चुका था।
माँ, मैं जाकर कोई काम ढूंढता हूँ। बाबा के जाने के बाद पूरे हफ़्ते काम नहीं हो पाया है।
सही कहा, मैं और बहू भी कोई काम ढूंढेंगे। इस तरह रहे तो एक एक करके हम सभी ही बीमार पड़ने लगेंगे। सही कहा माँ, हम कोई काम ढूंढकर किसी किराए के कमरे में रह लेंगे। इस जुगाड़ से बने बोरी के घर में तो न दिन को चैन है, न रात को सुकून। अभी भी देखिए, ये वाली बोरी बार बार यहाँ से हट जाती है और धूप घर के अंदर आती है। मैं समझती हूँ बहू, हम सभी इस बोरी घर से परेशान हैं।
माँ, जब तक आपका बेटा ज़िंदा है, तब तक मैं आपको काम नहीं करने दूँगा।
इसमें कोई परेशानी नहीं है राघव जी, एक सदस्य के करने से हमारे घर का गुजारा नहीं होगा। अगर हम तीनों मिलकर अपने हालातों को सुधार सकते हैं तो क्या हर्ज है?
अच्छा ठीक है, अगर तुम नहीं मान रही हो तो मैं तुम्हें घर में ही कोई काम लाकर दे दूँगा। तुम घर बैठे काम कर लेना, लेकिन इतनी गर्मी में तुम्हें और माँ को बाहर नहीं निकलने दूँगा।
राघव ने अपनी माँ और बीवी को घर में ही बोरियाँ बनाने का काम लाकर दे दिया, जो उसका बाप किया करता था, और वो एक कारखाने में वज़न उठाने का काम पर लग गया। माँ, ऐसा क्या किया जाए जो हम कम मेहनत में ही ज़्यादा बोरियाँ बना दें? बहू, इन्हें अगर हमने हाथों से बुना तो बहुत समय लग जाएगा, और सुई वगैरह हमारे पास है नहीं तो। माँ जी, क्या हुआ अगर हमारे पास सुई नहीं है? सीख तो है ना, चलिए उससे हम बोरियाँ बनाते हैं। अरे वाह बहू, अपने ससुर जी और मेरी तरह अब तू भी जुगाड़ू हो गई है। हाँ माँ जी, गरीबी में तो जुगाड़ ही करने पड़ते हैं। वैसे माँ जी, आज हम क्या खाएँगे?
बहू, थोड़ा सा आटा है, रोटियां बना लेना। हम गरीबों को क्या खाना है, किसी तरह रूखा सूखा खाकर पेट भर जाए वही काफी है। दिशा ने अपनी सास की बात पर गर्दन हिला दी। दोनों सास बहू ने सीकों को अपनी बोरी बुनने के औजार की तरह इस्तेमाल किया और उससे वो बोरियां बनाने लगी। शाम को जब राघव भी घर आ गया तब पूरे परिवार ने बैठकर पानी से रोटियों को निगला।
अरे माँ, मैं आपको बोरियां तो दे गया था, लेकिन आपने उन्हें बुना कैसे?
बस बेटा, थोड़ा दिमाग चलाया और थोड़ा जुगाड़।
<laughs> कमाल है माँ, इतनी उम्र में भी आपके दिमाग की तेजी कम नहीं हुई। आपके और बाबा के जुगाड़ की बदौलत ये बोरियां हमारा घर बनी हैं।
बस बेटा, जब जब भगवान ने कुछ नहीं दिया तो क्या वो दिमाग भी ना देता? सही कहा माँ। पूरे परिवार भले ही गरीब था लेकिन वो हमेशा खुश रहते थे। ऐसे ही दो चार दिन बीत गए। गर्मी में आधे पेट खाने और कारखाने में वजन ढोने की वजह से अब राघव भी बीमार पड़ चुका था। हे भगवान, बाबा को भी ऐसे ही परेशानी होनी शुरू हुई थी। माँ, हमें राघव जी को कहीं ठंडी जगह में रखना चाहिए, वरना कहीं कुछ भी अशुभ मत निकाल अपने मुंह से बहू, मेरे बेटे को कुछ नहीं होगा। मैं भी यही चाहती हूँ। हम मिलकर काम कर रहे थे, मुझे ये लगा था कि हमें इस बोरी घर से छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और उल्टा मेरे पति भी बीमार पड़ गए। बाजी, मुझे तो लगता है कि हमारा परिवार ऐसे ही बुझ जाएगा। नहीं बहू, ऐसा नहीं होगा, तू क्यों ऐसी बातें कर रही है? बाजी जरा देखिए, दिन पे दिन गर्मी बढ़ रही है, हम इसमें कितने दिन तक जिंदा रह पाएंगे? राघव की तबीयत खराब हो जाने से दोनों सास बहू भी परेशान थी। बोरी घर में गर्मी बहुत ज्यादा थी, उनके घर के हालात बहुत नाजुक लग रहे थे कि तभी एक चमत्कार हुआ। वहीं पास में रखी हुई दिनेश की तस्वीर चमकने लगी और खुद चमकता हुआ दिनेश उससे बाहर आया। The, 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 Dinesh ji.
कमला, दिशा और राघव मेरे बच्चे परेशान मत हो। भगवान जब कुछ देता है तो उससे पहले अपने भक्तों की परीक्षा भी लेता है। ये बस तुम्हारी परीक्षा थी। मैं भले ही तुम्हारे बीच से चला गया, लेकिन वहां जाकर भी मैंने तुम्हारा ख्याल रखा और आज मैं भगवान जी से आज्ञा पाकर तुम्हारी मदद करने आया हूँ।
ऐसे बोलकर दिनेश ने अपना हाथ चारों तरफ बोरी घर में चलाया। ऐसा करते हुए ही बोरियां ईंटों की तरह मजबूत और बर्फ की तरह ठंडी हो गईं। अब उसमें कोई धूप नहीं आ रही थी। ऐसे ही उसने अपना हाथ कोने की तरफ को किया तो वहां एक फ्रिज लग गया। दूसरे कोने में एक कूलर आ गया और जब उसने राघव की तरफ को अपना हाथ किया तो राघव भी बिस्तर से उठ खड़ा हुआ।
मुझे लगता है इतनी मदद काफी है, अब मैं चलता हूँ।
दिनेश जी रुक जाइए ना। अपने परिवार की मदद करके दिनेश गायब हो गया। अब पहले जितना उनका घर गर्म था वो अब उतना ही ठंडा हो चुका था। वाह माँ, बोरियां सख्त हो गई हैं। जरा कूलर की हवा खा बहू, लग रहा है जैसे स्वर्ग से हवाएं आ रही हैं।
और माँ, ये फ्रिज देखो, इसमें कितना सारा खाना है।
हमने कई दिनों से कुछ खाया भी नहीं। चलिए राघव जी, कुछ खाते हैं। गरीब परिवार ने फ्रिज में से सामान निकाल लिया और अपनी भूख को शांत किया। वो फ्रिज जादू ही था जो बिना बिजली के चलता था और उसमें से खाना भी खत्म नहीं हो रहा था।
अरे वाह, आज तो मजा ही आ गया।
सही कहा, कभी सोचा नहीं था कि मुश्किल घड़ी इतनी खूबसूरत हो जाएगी। सभी ने खाना खाया और भगवान का शुक्रिया अदा किया। अब गरीब सास बहू को किसी चीज की परेशानी नहीं थी, घर में जरूरत का सामान था और राघव भी अब एक किराने की दुकान में नौकरी करने लगा था और अब वो सभी खुशी-खुशी रहते थे।